ये हैं इसके 10 mm के ड्राइवर्स, देख लीजिए। और यहाँ पर आपको इसकी इलेक्ट्रॉनिक्स मिल जाएगी। हेलो हाय, कैसे हो आप सभी लोग? दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आऊं बोट के रॉकर जी ट्रिनिटी। ये बोट के नए रॉकर जी earphones है जिसमें आपको अप टू 150 आवर्स तक का प्ले टाइम मिल जाएगा। इसमें Crystal Bionic Sound है, powered by HiFi DSP, beast mode भी है जिसमें आपको 65 मिलीसेकंड की Low Latency मिल जाएगी। और ये earphones IPX5 water resistance भी हैं। तो आइए दोस्तों आज करते हैं बोट के इन नए रॉकर जी ट्रिनिटी को अनबॉक्स, देखते हैं इनके फीचर्स को, डिजाइन को, ऑडियो को, और साथ ही में देखते हैं कि इन earphones के अंदर है क्या, कितने एमएच की बैटरी है और इसका एग्जैक्टली में कितना हमें बैकअप मिलता है। और फाइनली हम लोग ये भी देखते हैं कि क्या ये earphones लेने लायक हैं, क्या ये एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट हैं। तो चलिए दोस्तों आज देखते हैं ये सब। बोट के ये earphones आते हैं कुछ इस टाइप की पैकिंग में। कैसे ये दिखते हैं आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसमें peerless playback time up to 150 hours तक का है, industrial leading as soon as possible charging है, best in class ENx technology भी है, Crystal Bionic Sound है, powered by HiFi DSP, live the sound. यहाँ पर आप इसके फीचर्स पढ़ सकते हो। टेंगल फ्री केबल है, केबल होल्डर भी मिल जाएगा आपको, अल्ट्रा फ्लेक्सिबल पॉकेटेबल और लाइट वेट है, Dual Pairing है, IPX5 water resistance है, ride and snow easy adaptive fit है। 10 मिनट्स की चार्जिंग पर आपको अराउंड 24 आवर्स तक का प्लेबैक टाइम ये दे देते हैं। Beast mode है जिसमें आपको 65 मिली सेकेंड तक की Low Latency मिल जाएगी। किसने इसको बनाया है आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। बॉक्स पर एमआरपी लिखी हुई है 3990 रुपीज़, जबकि आपको ऑनलाइन इससे कहीं सस्ते मिल जाएंगे। ये प्रोडक्ट बिस सर्टिफाइड भी है और यहाँ पर इनके सोशल मीडिया पेजेस के बारे में आप देख सकते हो। तो ये है बॉक्स जिसमें बोट्स के ये नए रॉकर जी ट्रिनिटी आते हैं। आइए अब करते हैं इसको फटाफट से अनबॉक्स। बॉक्स में सबसे ऊपर है मेन earphones और साथ ही में है एक एसेसरी किट। चलिए इसको ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर है क्या। इसमें है एक USB type A to type C charging cable, कुछ एक्स्ट्रा ईयर प्लग्स भी दिए गए हैं, एक बोट हेड का स्टिकर हो गया, साथ ही में दिया गया है इसका एक यूजर मैनुअल।
एक स्टिकर जिसमें वारंटी को कैसे आप क्लेम कर सकते हो बताया गया है। और फाइनली एक लीफलेट है जिसमें बोट्स के और जितने प्रोडक्ट्स हैं उसके बारे में बताया गया है। तो बस ये कुछ आता है इसके डिब्बे में। आइए अब देख लेते हैं इन ईयरफोन्स को। दिखने में ये ईयरफोन्स कुछ इस टाइप के हैं। ये ईयरफोन्स आपको तीन कलर ऑप्शंस में मिल जाएंगे, कॉस्मिक ब्लैक, जस्ट ब्लू और ये जो मेरे हाथ में है ये है कुछ वाइट। दिखने में ये कुछ इस टाइप से आपको दिखेगा। काफ़ी अच्छा कलर है, प्यारा कलर है। और अगर मैं इसकी फिनिशिंग की बात करूं तो सिलिकॉन का ये बैंड है जो कि नेक में काफ़ी अच्छे से आप देख लीजिए कुछ इस टाइप से ये फिट हो जाता है, काफ़ी अच्छी ग्रिप देता है। सिलिकॉन का है तो काफ़ी सॉफ्ट है। यहाँ पर आपको इसका बैटरी कंपार्टमेंट मिल जाएगा, सेम इस टाइप का बैटरी कंपार्टमेंट यहाँ पर भी है। तो दो बैटरी कंपार्टमेंट हो गए। कंट्रोलर बोर्ड यहाँ पर आपको मिलेगा। इसमें तीन फिजिकल बटन्स हैं, वॉल्यूम पॉजिटिव, मल्टी फंक्शन और वॉल्यूम नेगेटिव। ये इंडिकेटिंग एलईडी के लिए होल हो गया, यहाँ पर माइक्रोफोन के लिए होल दिया गया है और यहाँ पर है इसका चार्जिंग पोर्ट। ये इसके टेन एम एम के ड्राइवर्स हो गए, आप देख लीजिए लेफ्ट एंड राइट। और इस पर एक वेंट दिया गया है सो that कि सक्शन ना बने। पीछे की साइड को आपको बोट का लोगो मिल जाएगा और केबल मैनेजमेंट के लिए यहाँ पर एक अटैचमेंट दिया गया है। और ये जो ईयरपीस हैं ये आपस में मैग्नेटिकली कुछ इस टाइप से अटैच हो जाते हैं। बाकी अगर ईयर प्लग्स की बात करें तो ये काफ़ी सॉफ्ट हैं और काफ़ी टाइटली फिट होते हैं, तो ये ईजिली निकलेंगे नहीं, गिरेंगे नहीं। अगर मैं इन हेडफोन्स को कंपेयर करता हूं बोट के रॉकर जी 330 प्रो से और 330 ANC से, तो आप यहां पर बिल्ड क्वालिटी में डिफरेंस देख सकते हो। यहाँ पर जो नेक बैंड है सिलिकॉन का वो काफ़ी स्ट्रांग भी है और ये काफ़ी मोटा भी है, जबकि इस केस में आप क्वालिटी देख लीजिए उतनी कुछ खास नहीं है। और बैटरी कंपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर प्योर प्लास्टिक है, जबकि इस केस में आपको मेटेलिक फिनिशिंग मिल रही है और लुक भी ये काफ़ी बढ़िया दे रहे हैं, जबकि इस केस में प्योर प्लास्टिक है। और अगर मैं ईयर प्लग्स की बात करूं तो यहाँ पर आप देख लीजिए ये रॉकर जी ट्रिनिटी के ईयर प्लग्स हो गए, ये हैं 330 ANC के और यहाँ पर आप 330 प्रो के देख लीजिए। तो लुक एंड डिज़ाइन के मामले में बोट के रॉकर जी ट्रिनिटी मुझे कुछ ज़्यादा पसंद तो नहीं आए हैं। बाकी इतना तो ज़रूर कहूँगा कि ये काफ़ी लाइट वेट ईयरफोन्स हैं। वेट है इसका अराउंड 32 ग्राम्स। तो लुक एंड डिज़ाइन वाइज तो मैं कहूँगा कि मुझे तो ये पसंद नहीं आए, उतने खास नज़र नहीं आए। बाकी अगर आप लोगों को ये ईयरफोन्स अच्छे लगे तो कमेंट्स में जरूर बता देना। आइए दोस्तों अब इन ईयरफोन्स को इस्तेमाल करते हैं, बट उससे पहले मैं इसको ऑन कर देता हूं और साथ में इसको अपने Mobile Phone पर पेयर अप कर लेता हूं। इस मल्टी फंक्शन बटन को टैप एंड होल्ड करके मैं इन ईयरफोन्स को ऑन कर सकता हूं।
या तो इस समय ये पेयरिंग मोड पर चला गया है। अगर ये पेयरिंग मोड पर नहीं है तो आपको इसको टैप एंड होल्ड करना होगा अनटिल अनलेस ये जो लाइट है ये ब्लू और रेड में ब्लिंक करने लग जाए। तो ये इस समय पेयरिंग मोड पर है और अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर रॉकर जी ट्रिनिटी दिखा रहा है। चलिए इसको कनेक्ट कर देते हैं। Allow access to your contact and call history, pair, and finally ये पेयर अप हो चुके हैं। और बैटरी परसेंटेज यहाँ पर 100% दिखा रहा है और मेरे Mobile Phone में यहाँ पर भी ब्लूटूथ जो बैटरी है फुल दिखा रहा है। तो फाइनली ये कॉन्फ़िगर हो चुके हैं। चलिए अब इनको पहना जाए और इस पर कुछ सुना जाए। ये जो मल्टी फंक्शन बटन है बीच वाला, अगर आप देख रहे हो, इसको अगर मैं दो बार प्रेस करूंगा तो ये Crystal Bionic Sound में स्विच कर जाएगा और सुनेगा बैलेंस मोड। तो इस समय ये बैलेंस मोड में चला गया। चलिए अब सुनते हैं। चलिए एक बार फिर से इसको सिग्नेचर मोड पर डालते हैं। तो डबल टैप करके Signature Sound नेट ये आवाज़ आई है। चलिए कुछ और सुनते हैं। वाओ, चलिए अब Crystal Bionic Sound को ऑन करते हैं। बैलेंस मोड। वाओ, अमेजिंग, बहुत ही बढ़िया दोस्तों। मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि अगर आप म्यूज़िक को एंजॉय करना चाहते हो तो डेफिनेटली उसके लिए काफ़ी बढ़िया ये earphones हैं। तो आपको काफ़ी बढ़िया बीट एंड बास मिलता है, लो टोन्स और हाई टोन्स को भी ये काफ़ी अच्छा प्ले करता है। तो साउंड काफ़ी बढ़िया है, स्पेशली कहा जाए फॉर the music play. चलिए दोस्तों अब इस पर कुछ वोकल्स को भी सुन लिया जाए। इस समय Crystal Bionic Sound ऑन है तो उसको ऑफ कर देते हैं। Signature Sound, स्पीच को तो दोस्तों ये काफ़ी बढ़िया प्ले कर रहे हैं। म्यूजिक में तो दोस्तों हम लोगों ने देखा ही था, बट इन वोकल्स भी ये काफ़ी अच्छा कमाल कर रहे हैं, काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। तो साउंड तो दोस्तों इसकी काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी बढ़िया है। आइए दोस्तों अब इसके माइक्रोफोन को भी देख लेते हैं, बट उससे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा इसके अंदर गेमिंग मोड भी है और इस मोड को एक्टिवेट करने के लिए आपको इस मल्टी फंक्शन बटन को तीन बार टैप करना होगा। चलिए पहन के इसको टैप करते हैं और ऐसे केस में अगर एक दो तीन Beast Mode ऑन हो चुका है और ऐसे केस में लेटेंसी लो हो जाएगी और गेमिंग के दौरान जो डिफरेंस मिलता है, जो आप बोल रहे हो, जो यहाँ पर आप कर रहे हो और जो एग्जैक्टली मैं आपको स्पीकर सुनाते हैं उसमें अगर थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको टाइम डिले मिलता है वो आपको इसमें काफ़ी कम सुनने को मिलेगा। तो जो लोग गेमिंग करते हैं उनके लिए भी ये काफ़ी अच्छी ऑप्शन है। अराउंड 65 मिली सेकेंड तक का आपको Low Latency इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। आइए अब इसके माइक्रोफोन को भी चेक कर लेते हैं।
हेलो टेस्टिंग this mic ये बोट्स के Rockerz Trinity के माइक्रोफोन की ऑडियो है जो कि मैं एक कॉल रिकॉर्डिंग के दौरान रिकॉर्ड कर रहा हूं। इन ईयरफोन्स में बोट की ENx technology भी है जो कि सिंगल माइक्रोफोन की मदद से इन्वायरमेंटल नॉइस को इजीली और एफिशिएंटली कैंसिल कर देती है। अभी जो आप आवाज सुन रहे हो वो इसी ईयरफोन्स के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है। ये इसका साइलेंट प्रोफाइल है। तो ENx technology on these earphones काफी अच्छे से इन्वायरमेंटल नॉइस को कैंसिल कर रही है।
आप लोगों को इसके माइक्रोफोन की ऑडियो कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ये मैं अब आप पर छोड़ रहा हूँ, इसके माइक्रोफोन कमेंट्स में जरूर बता देना ताकि और लोग भी जान पाएँ कि इसके माइक्रोफोन कैसे हैं। चलिए दोस्तों अब इसके कंट्रोल पैनल को देख लेते हैं। इसके कंट्रोल पैनल में तीन फिजिकल बटन्स हैं। वॉल्यूम पॉजिटिव जिसको प्रेस करके मैं वॉल्यूम को बढ़ा सकता हूँ, वॉल्यूम नेगेटिव जिसको प्रेस करके मैं वॉल्यूम को कम कर सकता हूँ, और बीच में एक मल्टी फंक्शन बटन है जो कि इसको पावर ऑन और पावर ऑफ के सिवाय भी और भी बहुत सारी चीजें कर सकता है। क्या क्या कर सकता है चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसको डबल टैप करके मैं Crystal Bionic Sound और Signature Sound में स्विच कर सकता हूँ, और ट्रिपल टैप करके मैं गेमिंग मोड मतलब कि Beast Mode में और नॉर्मल मोड में स्विच कर सकता हूँ। साथ ही में ये जो वॉल्यूम पॉजिटिव और वॉल्यूम नेगेटिव बटन है इनको प्रेस करके मैं ट्रैक्स को बदल सकता हूँ। जैसे कि अगर मैं वॉल्यूम पॉजिटिव बटन को दो सेकंड के लिए प्रेस एंड होल्ड करूँ तो ये ट्रैक को नेक्स्ट कर देगा, और नेगेटिव बटन को प्रेस एंड होल्ड करूँ दो सेकंड के लिए तो ये ट्रैक को पीछे ले आएगा, और अगर दोबारा से दो सेकंड के लिए प्रेस करूँ तो ये मुझे प्रीवियस ट्रैक पर ले जाएगा। मैं इनकमिंग कॉल को भी डायरेक्टली इन बटन्स की हेल्प से हैंडल कर सकता हूं। जैसे कि सिंगल टैप करके मैं कॉल को आंसर कर सकता हूं, सिंगल टैप करके मैं कॉल को डिस्कनेक्ट कर सकता हूं, और डबल टैप करके मैं इनकमिंग कॉल को रिजेक्ट कर सकता हूं। साथ ही में आपको इन ईयरफोन्स में Dual Pairing की ऑप्शन भी मिल जाएगी, मतलब कि आप एट ए टाइम दो डिवाइसेस को इसके साथ कनेक्ट कर सकते हो। जैसे कि इस समय ये ईयरफोन्स मेरे Asus के ROG phone के साथ कनेक्टेड हैं। अगर मुझे इसको कनेक्ट करना है विथ my Samsung phone तो सबसे पहले तो मुझे इसको इससे डिस्कनेक्ट करना होगा, और उसके बाद ये जो ईयरफोन्स है इसको मुझे वापस से पेयरिंग मोड पर डालना होगा।
इसको ऑफ करके फिर से ऑन करना है और पावर बटन को टैप एंड होल्ड रखना है। और राइट now ये अब पेयरिंग मोड पे चले गए हैं और मुझे ये ईयरफोन्स अब सैमसंग के Phone पर भी दिख रहे हैं। चलिए इसको पेयर अप कर लेते हैं। तो ये कनेक्ट हो चुके हैं और मैं इसको आर ओ जी Phone के साथ भी पेयर कर लेता हूँ। तो इस समय ये ईयरफोन्स मेरे आर ओ जी Phone और सैमसंग के Phone दोनों के साथ कनेक्टेड है, सेम। अब अगर मैं किसी एक डिवाइस पर गाने को प्ले करूं तो जो गाना है वो इन ईयरफोन्स पर चलना शुरू कर देगा। आप देख सकते हो वॉल्यूम पॉजिटिव बटन सैमसंग के Phone पर चेंज कर रहा है और अगर मैं गाने को चेंज करूं तो ये सैमसंग के Phone पर गाने को चेंज कर रहा है। तो इस समय सैमसंग के Phone पर जो भी चल रहा है वो इन ईयरफोन्स पर प्ले हो रहा है। और राइट now play होते हुए टाइम अगर मैं दूसरी डिवाइस पर गाना चला दूं, अब आप देख लीजिए अभी भी सैमसंग के Phone के साथ ही ये चल रहा है, जबकि असूस का Phone पता नहीं कहाँ प्ले कर रहा है। तो असूस पर क्या चल रहा है उसको अगर मुझे सुनना है तो सबसे पहले मुझे सैमसंग के Phone को पॉज करना होगा। अब राइट now ये असूस के Phone पर कनेक्ट हो गया। और अगर मुझे सैमसंग के Phone पर चलाना है तो मैं यहाँ पर पॉज करूँगा और सैमसंग के Phone पर चलाऊँगा और अब ये सैमसंग के Phone को कंट्रोल करने लग गया और जो भी ऑडियो सैमसंग के Phone प्ले कर रहा है वो अब इस पर सुन रही है। तो इस तरीके से आप इन ईयरफोन्स को दो डिवाइसेस के साथ साइमल्टेनियसली इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके पास एक Mobile Phone है, एक लैपटॉप है, तो आप दोनों पर इन ईयरफोन्स को कनेक्ट कर सकते हो, दोनों पर इनको साइमल्टेनियसली इस्तेमाल कर सकते हो। बस यही है कि एट ए टाइम एक पर ही प्ले करेगा ये। तो लुक एंड डिज़ाइन बढ़िया, परफॉर्मेंस बढ़िया, साउंड बढ़िया, माइक बढ़िया, तो डेफिनेटली मैं इन ईयरफोन्स को रेकमेंड करूंगा। बट उससे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इन ईयरफोन्स के अंदर है क्या, मतलब कि कौन सी बैटरी है, कौन सा एसओसी है, क्या माइक है। आइए एक बार इसको खोल के भी देख लेते हैं। सबसे पहले इसके बैटरी कंपार्टमेंट को देख लेते हैं। ये IPX5 water resistance है, तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छे से इनको सील किया गया हुआ, डेफिनेटली चिपकाया गया है काफ़ी अच्छे से।
तो ये खुल गया है और यहाँ पर है इसकी बैटरी और इसकी कैपेसिटी है 220 mAh, 3.7 वोल्ट इसकी वोल्टेज रेटिंग है। आप यहाँ पर पढ़ सकते हो 220 mAh की ये बैटरी है। साइज देख लीजिए आप। और इस साइड भी आपको इसकी बैटरी मिल जाएगी। चलिए इसको भी ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर भी इसकी बैटरी है और इसकी कैपेसिटी भी है 220 mAh, 3.7 वोल्ट की सिमिलर वही बैटरी है जो कि आपको यहाँ पर मिल रही थी। तो इन दोनों कंपार्टमेंट्स में इसकी बैटरी है ऑफ 220 mAh ईच। चलिए अब इसके कंट्रोलर बोर्ड को भी देख लेते हैं। दोस्तों लग नहीं रहा है कि ये IPX5 वाटर रेजिस्टेंस है। तो ये इसके ऊपर फिजिकल बटन्स वाला पोर्शन हो गया और यहाँ पर आपको इसकी इलेक्ट्रॉनिक्स मिल जाएगी। बोर्ड को बाहर निकाल लेता हूँ। तो ये हो गया इसका मेन बोर्ड और बोर्ड पर काफ़ी सारे कंपोनेंट्स हैं। अगर इस साइड की बात करूँ, एक USB type C पोर्ट है, तीन फिजिकल बटन्स हैं, एक 16 मेगाहर्ट्ज़ का क्रिस्टल ऑसिलेटर है और बहुत सारे SMD कंपोनेंट्स हैं। और बोर्ड में अगर इस साइड की बात करें, एक माइक्रोफोन है, इसकी मेन SOC चिप है WQ7033W। ये एक high standard Bluetooth audio SoC chip है जिसके अंदर high performance HiFi 5 DSP है और न्यूरल नेटवर्क प्रोसेसिंग यूनिट है। ये जो छोटी वाली है ये है 6081A और बहुत सारे SMD कंपोनेंट्स हैं। आइए अब इसके ड्राइवर्स को भी खोल लेते हैं। देख लीजिए जो केबल है वो यहाँ पर एंड हुई है और ये केबल बाहर ना जाए, यहाँ पर एक रिंग दे रखी है। और ये जो केबल है ये ड्राइवर्स पर शोल्डर है इन दो पॉइंट्स पर। नीचे वाला वेंट का होल ये हो गया और ऊपर वाले के लिए ये हो गया। चलिए इनको बाहर निकालते हैं, अगर ये निकल सकते हैं तो। ये हैं इसके 10 mm के ड्राइवर्स, देख लीजिए पूरे सील पैक हैं और आगे का वेंट आप ये देख लीजिए।
यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा, जो कि मुझे पता चली है during the tear down of this earphones. No doubt आप लोगों को इसमें आराम से 140-150 घंटे तक का प्ले टाइम मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर दो बैटरीज हैं इन दोनों कंपार्टमेंट्स में ऑफ ईच 220 एम एच, और साथ में एक बढ़िया एसओसी है with DSP and neural networks, और आई थिंक दैट की जो पावर मैनेजमेंट चिप है वो भी काफ़ी अच्छी होगी। तो नो डाउट आपको काफ़ी बढ़िया इसमें प्लेबैक टाइम मिलने वाला है, और साथ में जो ऑडियो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छा है क्योंकि काफ़ी अच्छी एसओसी लगी हुई है। तो ऑडियो क्वालिटी भी बढ़िया है, बैटरी बैकअप भी बढ़िया है। बट आई डाउट दैट कि ये जो ईयरफोन्स हैं ये IPX5 water resistance है। क्यों? क्योंकि आपने देखा Tear Down के टाइम पर ये काफ़ी ईजिली ओपन हो गया था नाखूनों से, यहाँ से ईजिली पानी इसके अंदर एंटर कर सकता है। और ये जो ईयर प्लग्स हैं इसमें भी जो जॉइंट है यहाँ से पानी ईजिली इसके अंदर एंटर कर सकता है। तो आई डाउट दैट कि ये जो ईयरफोन्स हैं ये IPX5 water resistance भी है। बाकी आप बताइए कि आपको क्या लगता है, जो भी आप सोचते हो नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो। बाकी अगर मैं इसकी मटेरियल क्वालिटी की बात करूं तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं, प्लास्टिक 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 काफ़ी पुअर क्वालिटी का है। तो ये रहे बोट्स के रॉकर जी ट्रिनिटी, जो कि no doubt look and design wise तो उतने कुछ खास नहीं है, उतने कुछ ज़्यादा बढ़िया दिखते तो नहीं है, बट इनमें आपको 150 आवर्स तक का प्ले टाइम मिल जाएगा। बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है, साउंड भी काफ़ी अच्छी है, आप इस पर म्यूजिक को एंजॉय करते हो। इसमें आपको Beast Mode भी मिल जाता है जिसमें आप गेमिंग एक्सपीरियंस को भी काफ़ी अच्छा एंजॉय कर सकते हो, और साथ में माइक्रोफोन भी इसमें काफ़ी बढ़िया है। तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है, काफ़ी अच्छा दोस्तों यहाँ पर साउंड क्वालिटी है, तो मैं तो इनको रेकमेंड करूंगा। बाकी दोस्तों आप बताइए कि आपको ये ईयरफोन्स कैसे लगे। अगर आप इन ईयरफोन्स को मंगवाना चाहते हो तो इसका जो लिंक है मैं आपको नीचे प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां पर जाकर डेफिनेटली इनको खरीद सकते हो। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं कि आप सभी लोगों को मेरी ये Video पसंद आई होगी। अगर पसंद है तो आप इस Video को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो जाने से पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अगर कर रहे हो तो साथ में जो बेल आइकन है, घंटे वाला जो निशान है, उसको ऑल करके बजा जाना, ताकि आप लोगों से मेरे को फ्यूचर अपडेट, कोई फ्यूचर इस टाइप की Video मिस ना हो पाए। नमस्कार, बाय बाय।